हे गाइस, देखो कुछ दिन पहले लगभग आपको मैंने एक कंपनी के बारे में बताया था जो था Surya Roshni. बहुत छोटी कंपनी थी, अब धीरे धीरे ग्रो हो रही है। एक अच्छी खबर आई है, कंपनी को एक बड़ा order मिला है। ये देखिए, ये है कंपनी यहाँ पर जो लगभग पिछले एक महीने से या पहले पिछले छः महीने से देखोगे तो लगभग ये ऊपर से स्टॉक गिर चुका है। कितने परसेंट के आजू बाजू है तो लगभग ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आसपास ये स्टॉक गिर चुका है। अभी इस कंपनी को लगभग सौ करोड़ से भी बड़ी order मिला है, बड़ा order मिला, सौ करोड़ से भी ज़्यादा है। तो ये देखिएगा, यहाँ पर आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा Surya Roshni limited receive order लगभग कितना, तो one hundred twenty four point three five crore के आसपास ये कंपनी को order मिला है। यहाँ पर देख सकते हो लगभग आपको बिल्कुल अपडेट खबर बताई जा रही है। तो किस चीज़ का मिला है, आप जब एलपीजी आप यूज़ करते हो ना तो उसके अंदर एक पाइप लगता है, वो पाइप बनाने के लिए इस कंपनी को लगभग जो है order मिला है जॉइंट वेंचर के साथ। ये कंपनी अगर आप देखोगे जैसे कि पेट्रोलियम के लगभग भारत पेट्रोलियम वगैरह हो गया और भी बड़े बड़े हैं, उनके साथ मिलकर कंपनी काम करती है। तो इस कंपनी ने Surya Roshni को ये order दिया है, जो कि मैं आपको बोलूँगा Surya Roshni के लिए एक अच्छी खबर यहाँ पर साबित हो सकती है। लगभग ये कंपनी पूरी तरीके से पाइप के लिए ही काम करती है। लार्जेस्ट डीआई पाइप आपको बताया जा रहा है, सेकेंड लार्जेस्ट इन इंडिया। यहाँ पर जो लाइटिंग सेगमेंट है उनमें भी कंपनी काम वगैरह कर लेती है और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर है। तो कंपनी को भी पाइप के लिए order मिला है, तो मैं आपको बोलूँगा सही है। और कंपनी ने अपनी कैपेसिटी भी बढ़ाने के लिए पहले भी बता रखा था, इनके जो लगभग कंपनी के जो सीईओ थे उन्होंने बताया था जो ई आर डब्ल्यू पाइप है यहाँ पर with sixty percent market share इनके खुद के पास है, मतलब कोई और आजू बाजू नहीं है, इनके खुद के पास है फ्रॉम इंडिया। और ज़्यादातर ये कम, अ, मतलब एक्सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं। देखो सिक्सटी परसेंट किसी के पास मार्केट शेयर होना कोई छोटी बात नहीं होती है, बहुत बड़ी चीज़ होती है यहाँ पर। और देखो कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, लगभग three thousand five four hundred crore का एक कंपनी का मार्केट कैप देखने को मिलेगा। बहुत बड़ी कंपनी तो नहीं है और लगभग अभी ये लगभग थ्री थाउजेंड में गई नहीं, तो पहले मैं आपको बोल दूँ लगभग बिलो थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप था, बिलो थाउजेंड करोड़ के आसपास था। और कंपनी ने लगभग पिछले क्वार्टर में लगभग जो कंपनी के ऊपर डेट था उसको घटाया भी है, पिछले क्वार्टर में ही कंपनी ने पेमेंट किया है अपने डेटास को। और लगभग उसके बाद देखोगे तो कंपनी कहाँ से पैसा लाई है, तो कंपनी के पास यहाँ पर देखो आप प्रॉफिट होना स्टार्ट हो गया। ये आपको ईयर ऑन ईयर के हिसाब से बताया जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस। अगर आप नीचे देखोगे तो लगभग नेट प्रॉफिट देख सकते हैं, धीरे धीरे यहाँ पर देख सकते हैं इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। पहले कहाँ क्या फिफ्टी था, फिफ्टी फोर था, सिक्सटी था, यहाँ एटी सिक्स था, hundred, one twenty one, one hundred two, one fifty six. अभी देखिए लगभग दो सौ करोड़ के आसपास कंपनी पहुँचते जा रही है, जिसका ईपीएस लगभग बारह पंद्रह रुपये के आसपास था। अभी लगभग देखोगे तो लगभग thirty rupees, thirty five rupees के आसपास होना स्टार्ट हो गया। और अब कंपनी तो डिविडेंड वगैरह भी देना स्टार्ट कर रही है। पहले डिविडेंड देखो, देखो एक चीज़ याद रखिएगा, स्मार्ट हो तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ ये चीज़ समझ जाओ, बहुत काम देगा आपको। कंपनी का शेयर का प्राइस जितना ऊपर जाएगा ना, कंपनी का शेयर का प्राइस जितना ऊपर जाएगा, डिविडेंड का जो परसेंटेज होता है ना वो घटता जाता है।
याद रखिएगा डिविडेंड का परसेंटेज घटता जाता है, क्योंकि स्टॉक महंगा होता जाता तो उसके हिसाब से परसेंटेज निकालने से क्या होता कि परसेंटेज और अमाउंट कम हो जाता। याद रखिएगा, देखो सपोज मान लेते हैं कि कंपनी ने बोला भाई मैं मान लीजिए कि मैं 10 करोड़ का डिविडेंड देना चाहता हूँ, 10 करोड़ का डिविडेंड देना चाहता हूँ, सही है, या फिर कंपनी का शेयर का प्राइस और बढ़ गया तो ये मान लेते हैं कि द-, 10% के आसपास कंपनी ने बोला, शेयर का प्राइस और बढ़ गया तो परसेंटेज 9% हो जाएगा, और शेयर का प्राइस बढ़ गया तो 8% हो जाएगा, समझ लो घटते जाएगा। लेकिन कंपनी के यहाँ पर देखोगे तो डिविडेंड वगैरह जब कंपनी देखोगे तो लगभग nine percent, ten percent, nine percent, ten percent, ten percent के आसपास, मतलब कंपनी का जो डिविडेंड है वो अच्छा ही है। लगभग कंपनी ने 1000% का रिटर्न दे रखा है। मैं आप अगर पिछले साल से अभी देखना चाहते हो तो पिछले एक साल के आसपास 1000% का रिटर्न कम नहीं होता, अच्छा ही होता है। बाकी मैं आपको बोलूँगा एक बार देख लो आपको क्या सही लग रहा है और क्या गलत लग रहा है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमैट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह लगता है बहुत छोटा है, डीमैट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमैट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।